हेलो दोस्तों, गेट समेशिस में आपका स्वागत है नेक्स एक्जाम्पल इस construct a DFA which accept a language of all strings end with A लास्ट वीडियो में हमने डिसेज किया था containing A का, इस वीडियो में हम डिसेज कर रहे है, how to construct a DFA which will accept all the strings which must end with A, तो सबसे पहला स्टेप क्या है आपका, सबसे पहला स्टेप है, आपको language लिखनी है, और language होता क्या है language is a collection of string, तो यहाँ पे मेरे पास end with A में सबसे minimum string कौन सी आएगी, although सबसे minimum string तो हमारे पास epsilon होता है, लेकिन देखो epsilon में A कहीं पे नहीं आ रहा मतलब हमने सिर्फ वह लिखनी है, जो end with A होनी चाहिए, तो minimum कौन सी आएगी आपकी, A इसके लावा, obviously फिर इसको आगे बढ़ाते रहो, A, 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 A इस तरीके से, इसके लावा और कौन सी आ सकती है, B, A आ सकती है, yes, देखो B, A मे, A जो है वो last में आ रहा है, तो yes, B, A B, A, B, A इस तरीके से आ सकती है A, B, A yes, ये भी ठीक है because इसमें B, A last में आ रहा है, क्या A, B आ सकते है A, B, A, B A, B, A, B इस तरीके से आ सकती है string, नहीं, ये नहीं आ सकती because last में क्या आ रहा है मेरा B आ रहा है, और end with A होना चाहिए तो यानि यह वाली strings इसके अंदर नहीं आने चाहिए तो सबसे पहले आप language लिख लो मतलब कौन-कौन सी strings इसके अंदर आनी चाहिए तो यह महारे पास जो आगी language और यह कौन सी है infinite language जो है वो यहाँ पर बन रही है तो अब हम design करते हैं सबसे पहले DFA design जब हम करते हैं तो आपको minimum से minimum string के लिए design करना है तो मेरे पास जो है सबसे पहली जो हुमारे पास initial state या starting state होगी Q naught और Q naught पे जब मैं A alphabet हमारे पास alphabet है कौन से question में हमारे पास 2 alphabet है A और B तो Q naught A पे कहां जा रहा है Q1 पे जा रहा है और Q1 मेरी क्या है final state और देखो A जो है वो मतलब single A आया तो सबसे minimum string कौन सी थी आपकी single A तो single A आप ते हमारे ने क्या किया उसको final state पहुंचा दिया और यहाँ पर अगर मैं इसका loop बना दूँ अगर मैं A का यहाँ पर loop बना दूँ तो फिर single A नहीं multiple A भी आ सकते हैं लेकिन मेरे को सबसे पहले minimum string के लिए accept करवाना है तो minimum string क्या है single A तो अगर आप loop बनाते हो तो वो single A नहीं है कितने margy A आ सकते हैं तो आपको यानि Q naught से A आके symbol आप apply करते हो तो Q1 पर पहुंच जाओगे और Q1 मेरी क्या है final state अब आपको क्या करना है filling the blanks filling the blanks का मतलब क्या है DFA अभी यह complete नहीं हुआ क्योंकि Q naught A पर तो इदर जा रहा है B पर कहां जा रहा है B पर भी आपको बनाना पड़ेगा तो B पर बनाने के लिए logic क्या है हमारे पास जितनी भी strings है उसमें end में A आना चाहिए तो A से पहले B आ सकता है Yes, A से पहले B आ सकता है क्योंकि हमने पहले ही discuss किया कि B A B A वाली strings जो है वो आ सकती है तो A से पहले एक B आना चाहिए नहीं, A से पहले जितने मर्जी B आ सकते है last में a आना चाहिए तो यानि आप क्या करो b का self loop बना दो क्यों बनाया self loop simple सा logic है last में a आना चाहिए तो a से पहले एक भी भी आ सकता है दो आ सकते हैं 1000 लाग जितने मर्जी भी आ सकते हैं तो आप उसका self loop बना दो ना हमने इसको क्या करना है कोई trap state में कोई end state में नहीं डालना simple इसको loop बना दो तो ये जो है वो b के लिए यदर जा रहा है और a के लिए transition यहां पे है q1 देखो q1 a और b के लिए अभी कहीं पे हमने transition नहीं बनाई तो q1 a पे कहां पे जानी चाहिए आपके साबसे a पे कहां पे जानी चाहिए simple सा logic है end with a है end with a का मतलब क्या है कि अगर last मेरा symbol a है a के बाद क्या आना चाहिए a के बाद अगर a ही आता है multiple a आते है तो कोई problem है नहीं last में है रहेगा तो a ही न end with a है अब अगर मेरे पास यहां पे a है इसके बाद अगर एक और ही आता है जितने मर्जी a आए कोई problem नहीं है because last में a होना चाहिए तो उसका logic है simple q1 a पे self loop बना दा that's it b पे अगर मैं b पे अब देखो q1 b पे अगर मैं let's pause मैं इसको trap state में डालता हूँ मैंने इसको trap state में डाल दिया तो problem क्या है problem क्या हो सकती है अगर मेरे पास string आती है इस तरीके से a b a a b a तो देखो हमने discuss किया था a b a जो है वो accept होनी चाहिए क्योंकि a b a end with a हो रही है लेकिन अगर मैं इसको चलाता हूँ यहाँ पे starting with q0 q0 से मैंने a चलाया q1 पे पहुँच गए q1 पे b आया b आती मैं q2 पे पहुँच गया अब next a आती मैं कहां जाऊंगा obviously trap state हमेशा अपने आप ही जाती है तो आप q2 पे ही stuck हो जाओगे q2 पे stuck होगे क्योंकि आपने trap बना दिया तो trap यहाँ पे बनाने की जूरत नहीं है क्योंकि a b a type की string भी accept होनी चाहिए तो इसको accept करने के लिए क्या करो इसको accept करने के लिए आपको trap state नी बनानी आप क्या करो b के लिए वापिस भेज़ दो b के लिए आप q note पे बेज़ दो अब देखो a b a आया a b a a b a a b a जितने मरजी a b आये आप simple उसको accept कर सकते हो तो इस तरीके से आप जो है वो dfa design कर सकते हो किस type की language के लिए in which all the strings must end with a so this is how we have to design the dfa thank you